तो गाइस मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बात को हम लोग सबसे पहले NXT Europe से। तो भाई जो लोग न्यूज़ अपडेट्स ये सब पहले से फॉलो करते आ रहे हैं तो उनको मालूम होगा कि एक टाइम पे 2020-19 के टाइम पे डब्ल्यू ने अनाउंस करा था कि वो लोग NXT Europe आगे जाके एक्सपैंड करेंगे। NXT UK को इसके बाद इन्होंने बंद करा। चांसेस थे कि शायद डब्ल्यू वाले NXT Japan, NXT India भी इंट्रोड्यूस करेंगे, लेकिन इसके बाद कभी भी ऐसा आज तक हमें कुछ देखने को नहीं मिला। अब इसके ऊपर मेल्टजर कॉमेंट करते हैं। डेव मेल्टजर का कहना है कि डब्ल्यू वाले अब इस चीज़ को करने ही नहीं वाले हैं। इनका कहना है कि डाउट तो मुझे तभी आया था जब इन्होंने NXT UK खत्म करा, बंद करा, उसके बाद ऑलमोस्ट सारे टैलेंट्स को इन्होंने वहाँ से फायर कर दिया। तो ऐसा भी नहीं कि वो टैलेंट्स बहुत ज़्यादा इनसे वसूल रहे थे, पच्चीस हज़ार डॉलर के आसपास की उनकी पेमेंट थी। इसके बावजूद इतना कम स्पेंड करने के बावजूद डब्ल्यू डब्ल्यू ने उन लोगों को फायर करा। तो ये एक इनफ साइन था मेरे लिए, मेल्टजर के लिए कहते हैं कि मेरे लिए इतना ये इनफ साइन था कि इनको कुछ करना नहीं है, बस ये बहाना है। अब कहते हैं कि अब तो दूर दूर तक ये कहीं चर्चा भी नहीं करते कि NXT Europe ये कुछ करेंगे, तो ये चीज़ अब नहीं होने वाली है। डब्ल्यू डब्ल्यू ने इन प्लान्स को अबेंडन कर दिया। अब देखो मुझे पर्सनली नहीं लगता कि W W N X T Europe करने वाली है, लेकिन अगर करते हैं तो चलो ठीक है। लेकिन जो बात थी NXT India को लेके कि NXT India हो सकता है, उसके लिए इन्होंने सुपरस्टार स्पेक्टेकल भी कराया था पहली बार वो पैंडेमिक के टाइम पे, तो अब वो चीज़ तो भाई किसी भी कंडीशन में डब्ल्यू डब्ल्यू नहीं लाने वाली है। NXT India तो कहीं भी मुझे आते हुए नहीं दिख रहा है। एक बार सुपरस्टार स्पेक्टेकल ये करा चुके हैं पैंडेमिक टाइम में, एक बार अभी करा इन्होंने कुछ टाइम पहले, दोनों में से भाई कोई बहुत खास रिस्पॉन्स आया नहीं किसी में से भी। तो W W NXT India तो बिल्कुल नहीं करने वाली है। जापान में हो सकता है, मुझे लगता है कि हाँ शायद जापान में एक्सपैंड कर सकते हैं आगे जाके। यूरोप को लेकर कहते हैं मेल्टजर की डब्ल्यू डब्ल्यू ने प्लान्स अबेंडन कर दिए हैं एंड अभी आगे कुछ भी नहीं करने वाले हैं, एटलीस्ट अभी आज के अकॉर्डिंग। तो आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है डब्ल्यू डब्ल्यू के परफॉर्मेंस सेंटर को लेकर। तो भाई परफॉर्मेंस सेंटर को लेकर रसल वोट्स ने एक रिपोर्ट शेयर करी थी कि डब्ल्यू डब्ल्यू परफॉर्मेंस सेंटर को ऑर्लैंडो से शिफ्ट करने वाली है, रीलोकेट करने वाली है वेगस की तरफ। बाद में फाइटफुल की रिपोर्ट आई, उनका कहना है कि नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, ये शिफ्ट नहीं करने वाले हैं। Then मेल्टजर का कहना था कि इन्होंने भी सेम रसल वोट्स वाली रिपोर्ट सुनी है एंड अभी वापस से इसको मेल्टजर एड्रेस करते हैं एंड कहते हैं कि इन्होंने सही में ऐसा ही सुना है एंड कहते हैं कि डब्ल्यू डब्ल्यू हो सकता है कि शिफ्ट करने के बजाय एक वेगस में भी परफॉर्मेंस सेंटर ओपन करे एंड इधर ऑर्लैंडो में भी एक परफॉर्मेंस सेंटर रखे, यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू दो परफॉर्मेंस सेंटर्स रख सकती है। इनके अकॉर्डिंग ये भी हो सकता है। ऐसा नहीं कि डब्ल्यू डब्ल्यू को एक इधर बंद करना है उधर जाके दूसरा स्टार्ट करना है, ये दोनों रख सकते हैं, सिंपल सी बात है। कहते हैं कि ये ज़्यादा बेटर भी होगा, ज़्यादा ईजी भी होगा। लाइक बहुत सारे टैलेंट्स हैं जो कि मतलब इधर उधर से आते हैं घूम फिर के, then Orlando आते हैं, तो बहुत सारे टैलेंट्स के पास अब ऑप्शन हो जाएगा भाई, एक दूसरा ऑप्शन कि चलो ऑर्लैंडो में नहीं तो हम लोग लास वेगास जा सकते हैं। तो ये एक बेटर डिसीजन होगा, कहना है मेल्टजर का। इंडिया कहते हैं कि ये भी एक पॉसिबल हो सकता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू डिसीजन ले कि शायद हमें दो परफॉर्मेंस सेंटर्स की नीड है, तो रीलोकेट करने के जगह, शिफ्ट करने के जगह शायद एक से भले दो कर देंगे परफॉर्मेंस सेंटर्स को अपने। अगली स्टोरी कवर करते हैं गाइस जो कि टॉप सेलिंग अपेरल्स को लेके आज के अकॉर्डिंग या फिर ऐसे बोलो पिछले 24 घंटे के अकॉर्डिंग टॉप सेलिंग अपेरल्स किसके नाम पे है भाई डब्ल्यू डब्ल्यू शॉप में, वो मैं आपको बता देता हूँ। ये अगस्त 28 के हिसाब से, तो भाई I guess ये अमेरिका में अभी ये लोग घुसे होंगे 29 अगस्त में, श्योर नहीं हूँ मैं, जो भी है पिछले चौबीस अड़तालीस घंटे का मान के चलो, ठीक है। टॉप टेन आप लोग देख सकते हो, नंबर वन पे है Roman Reigns OTC T shirt के साथ में, नंबर टू पे अगेन है रोमन रेंस, इस बार ओटीसी पुल ओवर हुडी के साथ में। नंबर थ्री पे है जॉन सीना अपने फेयरवेल टूर वाले टी शर्ट के साथ में। नंबर फोर पे है Rhea Ripley B four B T shirt के साथ में। नंबर फाइव पे है Stone Cold Steve Austin. Number six पे है return of CM Punk, मतलब CM Punk है, रिटर्न ऑफ CM Punk वाली टी शर्ट के साथ में, सॉरी। नंबर सेवन पे है डैमियन प्रिस्ट अपने एल कैंपियन वाले टी शर्ट के साथ में। एंड नंबर एट पे है वाइट सिक्स वाले लोग वाइट सिक्स के टी शर्ट के साथ में। नंबर नाइन पे है Randy Orton RKO metal T shirt के साथ में। एंड नंबर टेन पे है जेकब फाटू अपनी टी शर्ट के साथ में। ये Top ten आप लोग देख सकते होगे। यहाँ पे कमाल की बात है कि एक भी चैंपियन आपको नहीं दिखेगा, ना ही यहाँ पे लिव मॉर्गन है, ना ही गुंथर है, ना ही कोडी रोड्स है, ना ही LA Knight है और ना ही आपको यहाँ पे ब्रॉन ब्रेकर देखने को मिलेंगे। रोमन रेंस दो बार हैं, जेकब फाटू एक बार है। बाकी आप रैंडी ऑर्टन को देख सकते हो, Wyatt Sicks, Damian Priest, CM Punk, Stone Cold and Rhea Ripley, John Cena को। तो यह है Top टेन सुपरस्टार्स या फिर top ten best selling apparels WWE Shop पे करेंटली। Top टेन सुपरस्टार्स तो नहीं, इसमें टोटल कितने टैलेंट्स है भाई? Roman Reigns, John Cena, Rhea Ripley, Stone Cold, चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ टैलेंट्स हैं यहाँ पे टोटल। रोमन रेंस दो बार है तो इसलिए दस नहीं नौ। अभी के अकॉर्डिंग ये कुछ अपडेट है टॉप सेलिंग अपेरल्स को लेकर। एक भी चैंपियन नहीं है भाई इस लिस्ट के अंदर, तो आप इसे समझ सकते हो कि जरूरी नहीं है कि अगर आपको ओवर होना है क्राउड में तो आप चैंपियन ही बनो। बाय the way यहाँ पे जे उसो नहीं है, ये बहुत रेयरली होता है, अभी यहाँ पे जे उसो नहीं है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि LA Knight को लेकर। तो भाई LA Knight रिसेंटली एक इंटरव्यू के अंदर कमेंट करते हैं यूएस टाइटल के ऊपर। उनसे क्वेश्चन पूछा गया कि क्या आप यूएस टाइटल को और रेलेवेंट बनाना चाहते हो, तो ये कहते हैं बिल्कुल बिल्कुल, हेजिटेट थोड़ा करते हैं लेकिन कहते हैं कि हाँ करना चाहूँगा। कहते हैं कि देखो इस टाइटल को रेलेवेंट बनाने के लिए मैं कुछ ऐसा सोच रहा हूँ कि मैं और ज़्यादा डिफेंड करूँ, और सिर्फ इतना ही नहीं कि मैं बस ज़्यादा डिफेंड करूँ, बल्कि एक्चुअली मैं अच्छे मैचेस के अंदर डिफेंड करूँ। अगर मुझे मौका मिलता है एंड अगर ऐसा मुझे करना पड़ा कि मैं हर हफ्ते कम्पीट करूँ तो मैं हर हफ्ते भी कम्पीट करने को रेडी हूँ, हर हफ्ते ये टाइटल ऑन the line लगाने को रेडी हूँ। यानी कि कहते हैं कि इस टाइटल को एक प्रेस्टीज देने के लिए, एक बेटर लुक देने के लिए, एक बेटर फील देने के लिए कुछ भी करने को तैयार है LA Knight. एंड ये बहुत अच्छा जोश है इनके अंदर। Let's hope कि वो इस चीज़ में सक्सेसफुल हो एंड एक लंबी रेन इनको मिले, इतना तो होप करेंगे। अगर लोगन पॉल को भाई इतनी लंबी रेन मिली तो LA Knight अगर एक फाइटिंग चैंपियन बन रहे हैं तो ठीक है भाई, इनको भी एक लंबी रेन मिलनी चाहिए। लोगन पॉल से बेकार चैंपियन तो नहीं होंगे भाई, लोगन पॉल के जैसे ही हो सकते हैं, उनसे बेटर नहीं तो उनसे बेकार तो नहीं होंगे, मतलब मुझे दोनों सेम लेवल पे लगते हैं। अभी ये कुछ कहना है LA Knight का। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है बटिस्टा की नई फिल्म को लेकर। तो भाई बटिस्टा की नई फिल्म SPONSOR करने वाली है BASH In Berlin के अंदर होने वाले स्ट्रैप मैच को, CM Punk and McIntyre के मैच को। अपडेट है रेसल वोट्स की तरफ से, the Killer's Game, a new Lionsgate film starring Dave Batista will be presenting sponsor of the strap match between CM Punk and Drew McIntyre at this weekend's Bash at Berlin. Bash at Berlin कहाँ भाई, BASH In Berlin है ना। McIntyre has a supporting role in the film and film तेरह सितंबर को रिलीज होने वाली है। मैकेंटायर भी इस फिल्म में एक पार्ट है। मैकेंटायर को स्पॉट भी करा गया, मैकेंटायर ने पिक्चर पोस्ट करी बटिस्टा के साथ में एंड मैकेंटायर एक साइड रोल में, सपोर्टिंग रोल में। फिलहाल ये जो मूवी है, ये जो फिल्म है बटिस्टा की, वो SPONSOR करने वाली है मैकेंटायर एंड CM Punk के मैच को, जो कि BASH In Berlin में आपको देखने को मिलेगा।
बात करते हैं गाइस हम लोग अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि है रोमन रेंस को लेके। एंड लगता नहीं है ना गाइस कि रोमन रेंस कंपीट करने वाले हैं बैड ब्लड के अंदर। पहले मैं आपको बता रहा था कि चांसेस कम है, अब शायद चांसेस ज़्यादा हैं कि रोमन कंपीट नहीं करेंगे। बैश इन बर्लिन में तो नहीं कर रहे हैं कंपीट रोमन, लेकिन बैड ब्लड में भी नहीं करेंगे। अभी चांसेस है कि जे उसो के ऊपर टर्न करने वाली है ब्लड लाइन, यानी कि प्रॉपर अटैक करेगी। सोलो सिकोआ ने हिंट भी करा है, पिछले वीडियो जाके आप देख सकते हो, टीज आया है सोलो की तरफ से। तो मोस्ट लाइकली जब जे उसो टूर्नामेंट में आगे बढ़ेंगे एंड शायद अगर वो ब्रॉन ब्रेकर को फेस करते हैं आईसी टाइटल के लिए, जो कि मैच बैड ब्लड में हो या फिर बैड ब्लड में ना हो कि उससे पहले हो, अगर किसी मंडे नाइट रॉ के एपिसोड में कभी भी हो, तो ब्लड लाइन वाले उनको कॉस्ट कर सकते हैं। इसके बाद सेमी जेन जे उसो के हेल्प में आएंगे एंड then हमें सेमी जेन एंड जे उसो का मैच देखने को मिलेगा न्यू ब्लड लाइन के अगेंस्ट में। अब ये वाला मैच ऐसा तो नहीं है भाई कि मंडे नाइट रॉ या फिर स्मैकडाउन में होगा, पे पर व्यू लेवल का मैच है, पे पर व्यू में ही होगा। तो डब्ल्यू डब्ल्यू इस मैच को बैड ब्लड के लिए बुक करेगी because bash in Berlin के बाद वही एक पे पर व्यू बचेगा अपना अगला। तो ऐसे में डब्ल्यू डब्ल्यू जब बैड ब्लड के लिए ब्लड लाइन वर्सेज ये वाला मैच बुक कर देगी जे उसो एंड सेमी जेन का, तो फिर रोमन का मैच कहाँ बुक होगा? तो रोमन वहाँ पे वापस आ सकते हैं लेकिन वहाँ पे कम्पीट नहीं कर सकते हैं अभी के अकॉर्डिंग तो। एंड शायद यही रीजन होगा कि CM Punk and McIntyre का मैच मेन इवेंट भी कर पाएगा बैड ब्लड को हेल इन अ सेल मैच के साथ में। बाकी इसके बाद रोमन हो सकता है क्राउन जूल के लिए में भी वापस आ जाएं and then Survivor Series War Games match के अंदर कम्पीट करें, तो ये हो सकता है, लेकिन अभी के अकॉर्डिंग लगता नहीं है कि रोमन कम्पीट करेंगे बैड ब्लड में। तो समर स्लैम में वापस आने के बाद बैश इन बर्लिन मिस कर रहे हैं रोमन एंड शायद से रोमन रेंस बैड ब्लड भी मिस करेंगे। एडवर्टाइज तो वैसे भी नहीं है तो होना ही चाहिए, मुझे लगता है कि रोमन वहां पे नहीं प्रेजेंट होंगे। इस वीडियो के लिए गाइस बस यही कुछ अपडेट्स है। आई होप आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो, मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसी डब्ल्यू डब्ल्यू की news updates time to time जानने को मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। मिलूंगा मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, सी यू.